pcs current news programme में आपका स्वागत है। pcs current news में चर्चा का विषय है Maharana Pratap Jayanti 2022। आज यानी 9 मई को Maharana Pratap की जयंती है। इनका जन्म 9 मई 1540 को मेवाड़ के कुंभलगढ़ में सिसोदिया वंश में हुआ था। इनके पिता का नाम उदय सिंह द्वितीय और माता का नाम महारानी जयवंता बाई था। वे भारत के सबसे बहादुर राजपूत शासकों में से एक थे, जिन्होंने लगभग 35 वर्षों तक Rajasthan के मेवाड़ पर शासन किया था। साल 1596 में शिकार दुर्घटना में चोट लग गई थी, जिससे वे कभी उभर नहीं पाए और 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को मात्र सत्तावन वर्ष की आयु में उनका देहांत हो गया था। मेवाड़ के महाराणा अमर सिंह प्रथम मेवाड़ के Maharana Pratap के सबसे बड़े पुत्र और उत्तराधिकारी थे। वह अपने पिता की मृत्यु के बाद मेवाड़ के शासक बने। उन्होंने जनवरी 1620 में अपनी मृत्यु तक शासन किया। वह सिसोदिया राजपूतों के मेवाड़ राजवंश के चौदहवें राणा थे और उनकी राजधानी उदयपुर थी। जान लेते हैं हल्दी घाटी और दिवेर के युद्ध के बारे में। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को मेवाड़ के Maharana Pratap और मुगल सम्राट अकबर के बीच लड़ी गई लड़ाई थी। इस युद्ध में Maharana Pratap को मुख्य रूप से भील जनजाति का सहयोग मिला था। अकबर की सेना का नेतृत्व अंबर के मानसिंह प्रथम ने किया था। इस युद्ध में मेवाड़ की सेना हार गई, लेकिन Maharana Pratap को नहीं पकड़ पाए। Maharana Pratap ने अपनी सेना पुनः एकत्रित की और 1582 में दिवेर के युद्ध में मुगलों को हराया। इस बुरी तरह से हार के बाद अकबर ने मेवाड़ के खिलाफ अपने सैन्य अभियानों को रोक दिया। Maharana Pratap ने कुंभलगढ़, उदयपुर और गोगुंदा सहित पश्चिमी मेवाड़ को पुनः प्राप्त किया। इन क्षेत्रों को पुनः प्राप्त करने के बाद उन्होंने आधुनिक डूंगरपुर के पास एक नई राजधानी चावंड का निर्माण भी किया। ऐसा कहा जाता है कि Maharana Pratap को युद्ध के मैदान से बाहर निकालने के दौरान चेतक नामक उनके वफादार घोड़े ने अपनी जान दे दी थी।